अध्याय पंध्रा आनुवंशी की जनकों से संतानों तक हेरिडिटी फ्रॉम पैरेंट्स टो आप्स्प्रिंग्स पुर के अध्याय में हमने पढ़ा की प्रजिनन से जीव अपने ही जैसे जीव को पैदा करते हैं जैसे बबुल के पेड से बबुल का बीज और उससे बबुल के पेड ही पैदा होते हैं बक्री से बक्री का बच्चा मनुश्य से मनुश्य का बच्चा नए पैदा हुए जीवों के गुणों में अपने माता-पिता से समानता के साथ साथ विभिन्नताएं भी दिखती हैं। आईए इन समानताओं एवं विभिन्नताओं का अध्यान करने के लिए एक क्रिया कलाप करते हैं। 15.1 जीवों में समानता एवं विभिन्नता। similarities and dissimilarities in organism 15.1.1 जनतों में उधारण मनुश। क्रिया कलाप एक पिछली कक्षा में आपने अपनी दोस्तों के साथ तुलना करके कई समान तथा भिन्न लक्षनों का अध्यान किया था। अब आप अपने परिवार में ऐसे लक्षनों का अध्यान करेंगे। इसके लिए आप अपने माता पिता, दादा दादी, नाना नानी, भाई बहन और स्वयम की लक्षनों के आधार पर दी गई सार्णी में सही का चिन्न लगाएं। सार्णी देख कर बताएं। ऐसे कौन-कौन से लक्षन है जो आप में और आपके माता पिता दोनों में है। क्या कोई लक्षन आपके दादा दादी, नाना नानी में से किसी एक में है जो आपके माता पिता और आप में भी है। ऐसी कौन-कौन सी लक्षन आपके दादा दादी, नाना नानी किसी एक में है और आप में भी है पर आपके माता-पिता में नहीं है। यह लक्षन आप में कैसे आए होंगे? आपने देखा कि कुछ लक्षन आपके पुर्विजों से आप तक पहुंचे। इस प्रकार लक्षनों का पीड़ी दर पीड़ी पहुँचना आनुवंशी की हेरिडिटी कहलाता है सार्णी में आपने यह देखा कि कुछ लक्षन आपके परिवार जनों में नहीं है पर आप में है इसी प्रकार एक जाती के जनकों की संतानों में समानताओं के बावजुद जो अंतर पाया जाता है वे विभिन्नताएं वेरियेशन हैं और इसके बारे में हमने अध्या एक में पड़ा है 15.1.2 पौधों में पौधों में भी इसी प्रकार कई समानताएं एवं विभिन्नताएं होती हैं एक ही जाते के पौधों में कई समानताएं जैसे पत्यों काकार, फुलों के संड़चना, आदी एक जैसे होने के बावजुत कई भिन्नताएं होती हैं जिससे आप एक ही पेड़ की दो एक चीसी पत्तिया ढूं नहीं पाते क्या एक ही पौदे के दो बिज एक समान होंगे? क्रिया कलाप दो एक मटर या सेम की फली के बीजों का अवलोकन करे क्या फली में दो समान बिज दिख रहे हैं? उन बीजों में क्या-क्या भिन्यताएं हैं? हजारों वर्षों से लोगों ने ऐसे भिन्यताओं का अध्यन किया और अलग-अलग गुण वाले कई किस्म के पौधों को विक्सित किया लोगों को पता था कि एक पेड़ी की कई गुण दूसरी पेड़ी या आने वाली कई पेड़ियों तक प्रगट होते हैं मगर सवाल यह था कि अलग-अलग गुण पैदा कैसे होते हैं? और एक पेड़ी से दूसरी पेड़ी में कैसे पहुँशते हैं? 15.2 आनुइशी की और मेंडल का योगदान हेरिडिटी और मेंडल्स कॉंट्रिबूशन गुणों के एक पेड़ी से अगली पेड़ी तक पहुचने की प्रक्रिया को समझने के लिए 19 वी शताब्दी में व्यापक अध्यान होने लगे थे अध्या एक में हमने पढ़ा की डार्विन ने विभिन लक्षनों का अध्यान किया और विकास का सिद्धान दिया मगर वे लक्षनों के एक पेड़ी से दूसरी पेड़ी तक पहुचने की प्रक्रिया को नहीं बता पाए डार्विन और उनकी समय के कही वग्यानिक इस पर शोत कर रहे थे जिन में ग्रेगर जौन मेंडल का योगदान सबसे मतपुन रहा मेंडल आस्ट्रिया के एक मत में पाद्री थे उन्हें बच्पन से ही बागवानी में रूची थी वे अपने मट के बगीचे में तरह तरह के पौधे लगाते थे और उन पर प्रयोग करते थे उन्होंने सन 1856 में शुरू कर पूरे 12 साल तक अपने मट के बगीचे में मटर के पौधों पर लगबग 10,000 प्रयोग किये इसके बाद भी कई अन्हों पौधों पर अपना प्रयोग जारी रखा और नीमित रुप से उनका लिखा जोखा पत्राचार द्वारा अपने समय के वनस्पत्ती विदों के साथ साजा करते रहे वे इस दिशा में किये गए अन्हे वग्यानी को जैसे डार्विन के प्रयोगों के विवरन भी पढ़ते और उनका विशलेशन करते गुणों के एक पीड़ी से दूसरी पीड़ी तक पहुचने की प्रक्या को समझने के लिए मेंडल के प्रयोगों से हमें कई जानकारिया मिली मैंडल ने अपने प्रयोक के नतीजों की बारे में अनुमान लगाने वो उनकी पुष्टे के लिए गणितिय गण्नाओं को सम्मिलित किया